डाइनसौर्स जो रेंगने वाले जीवों के वंसस थे लेकिन आकार में बहुती बड़े डाइनसौर्स ने पृत्वी में बहुती लंबे समय तक राज किया करीब 14 करोड सालों तक इस धर्ती पर इन दैताकार शिपकलियों का रास था परन्तु उसके बाद क्या हुआ आखिर ये डाइनसौर्स कहां भी लुप्त हो गए आखिर वो कौन सी घटना थी जिसने इनका नामों निसान मिटा दिया इसे जानने के लिए हमें समय में फिर से पीछे जाना होगा तो आएए चलते हैं आज से साड़े छे करोड साल पीछे आज से करीब साड़े छे करोड साल पह जो आकार में बहुत ही छोटा था और ये आज के चुहे जासा दिप्दा था असल माइनों में ये ही हमारे प्राचीन पूरुवस थे और आगे चलकर हम इनी से विक्सित होने वाले थे ये थे मैमल्स यानि इस्तंधारी चीव आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि ड के लिए वर्दान बनने वाला था जब ये सारे जीव आराम से धर्ती में अपना जीवन बिता रहते उस वक्त एक 10 किलोमेटर के डायमेटर वाला एक एस्टरॉइड सीधे धर्ती की और बढ़ रहा था धर्ती के ग्राविटेशनल फिल्ड में घुसते ही इसका रफतार एक की वजह से ये एक आग के गोले में बदल गया इसकी चमक इतनी अधिक थी कि इसके 800 किलोमेटर के रेडियस में आने वाले सभी चीव पूरी तरह से अंदे हो चुके थे ये जीव से देख नहीं पा रहे थे लेकिन वो इसे मैसूस कर सकते थे एस्टरॉइड जमीन से टकरा होता है ये विस्फोर्ट इतना सक्तिसाली था कि इसके टकराते ही प्रित्वी की लाको मेट्रिक टन धातू अंतरिक्ष में चला गया विस्फोर्ट वाली जगह पर एक 180 किलोमेटर चौड़ा और 20 किलोमेटर गहरा गठ्धा बन गया इस गठ्धे का सारा मैटर आसमान में धूल के एक बड़े बादल का निर्मान किया इतने बड़े टकर की वजह से भुकम की तरंगे धर्ती के ग्रश्ट में कई किलोमेटर दूर तक चली गई इस वजह से समुद्र में विशालकाय लहरों का निर्मान हुआ और एक के बाद एक सुनामी की लहरे चारों तरप पादबुक के अंदर मौजूद सारा जल इस गर्मी के कारण भाप में बदल गया इस महाविनास में उड़ने वाले जीव इन जमीनी खत्रों से बच गये थे लेकिन ये तो बस महाप्रले की सुरुवात थी विसवोट की वजह से जो लाखोमेट्रिक टन धूल और पत्तर अंतरिक्ष में गया था ठीक 40 मिनिट बाद वो आग के गोले के रूप में धर्ती पर बरसने लगे साथी धूल का एक बहुत बड़ा तूफान 20,000 किलोमेटर प्रती घंटी के रफ्तार से मौत लेकर आ रहा था ये धूल के बादल कई किलोमेटर मोटे थे जिसकी वजह से धर्ती पर सूरज की रौष्णी का पहुच पाना असंभव हो गया था कई सालों तक धर्ती पर सूरज की रौष्णी पहुची नहीं पाई और इसके परिनाम सुरुप धर्ती पर पेड़ पौधों की लगभग सारी आबादी खत्म हो गय थी इस बादल ने धर्ती को चारो से बच नहीं पाए इस महाप्रलय में धर्ती के कुल 75% आबादी पूरी तरह से साफ हो गई थी लेकिन ये महाप्रलय किसी के लिए फायदयमन साबित होने वाला था डाइनसौर का अंत एक नए प्रजाती के लिए सुनहरा अवसर था मैमर्स इन्होंने खुद को इस महाविना में मिलने वाला था जिससे आज हम इनके अस्तितों का अनुमान लगा सकते हैं महाप्रलय के कुछ लाक साल बाद अब धर्ती पूरी तरह डाइनसौर से मुक्त हो चुकी थी और धर्ती पर एक नए शुरुवात की प्रक्रिया चल रही थी इस नई दुनिया में हमारे प्रा प्रासमलोग 7 करोड साल पहले अब धर्ती का वातावरन लगभग पूरी तरह से आज के समान बंच जुका था इस वक्ड़ती का तापमान 24 डिगरी सलसेर था और धर्ती का एक दिन करीब करीब 24 गंटों का होता था इस वक्ड़ती के सारे महतुईप लगभग पूरी तरह जानी पहचानी थी, केवल एक नए भूबाग की रचना बाकी रह गई थी, धर्ती के टेक्टॉनिक प्लेट्स में एक बार फिर से हल्चल हुई, जो धर्ती के दो बड़े-बड़े दुईपों को एक दूसरे के पास ले जा रहे थी, ये वही भूबाग है, जहां आज इस व दुनिया की सबसे उची चोटी, माउंट एवरेश्ट, इस परवत स्रिंकला में गिरने वाला बर्फ आगे चलकर कई नदियों का निर्मान करने वाला था, जो भविश्य में दुनिया के लगवग आधियाबादी को पीने का पानी मोहिया कराने वाली थी, लेकिन यहां धर अभी इलाके में एक नए परवत स्रिंकला का निर्मान कर, इस्ट अफरिकन रिफ्ट वैली, यह परवत यहां आने वाले मौनसुनी हवाओं के लिए एक अवरोध बन गई थी, और इस वज़े से यहां के जंगलों में बारिसानी बंद हो गई, यहीं इसी जंगल में रहते थे, एपस, यह पेड के उपर रहते थे, जहां उनको खानी की कोई कमी नहीं थी, इस वज़े से यह हमेशा पेडों पर ही रहते थे, लेकिन अब यहां समय के साथ साथ सूखा पढ़ने लगा, बिना बारिस के जंगल पूरी तरह साफ हो गई, और इन एपस के लिए खानी क की समश्चा उत्पन हो गए, खानी की तलास में इन्होंने पेडों से उतरने का निर्नाय लिया, यह है एडिपितेकस रेमिडस, यह हमारे पूर्वज थे, जिन्होंने एक बहुत बड़ा निर्नाय लिया था, इनका दिमाग एक संत्रे जितना बड़ा था, और आकार में य चार फिट लंबे होते थे, कई हजार सालों के विकास करम के बाद हमारे पूर्वज अब दो पैरों पर चलने लगे, इससे उर्जा कम खर्च होती थी और यह चलते हुए भी खा सकते थे, अब इनका दिमाग भी तेजी से बढ़ रहा था, यह धीरे-धीरे होसियार बन रह अब सिकार करना काफी आसान हो गया था, समय के बितने के साथ-साथ हमारे पूर्वजों ने आग को काबू करना सीख लिया, आग की खोज हमारे पूर्वजों के लिए सबसे बड़ी खोज थी, यह उन्हें गर्मी, रोशनी और अंधेरों में सुरक्षा देती थी, और इसी अब इनके दिमाग में खर्चोने लगे, हमारे पूर्वजों का दिमाग अब काफी बड़ा हो चुका था, यह थे होमो एरेक्टस, हमारे पूर्वज, जो अन्नी जानवरों से ज़्यादा होसियार थे, और मिल जूलकर रहने वाले पहले जीव थे, इन्होंने अपने संद विक्सित होकर हम बने, आज से करीब दो लाग साल पहले, कई सालों के विकास करम के बाद हमारा अस्तित्व शुरू हुआ, हम होमो सेपियास, यानि बुद्धिमान जीव, हमारे पास धर्थी के सारे जानवरों के तुल्ला में सबसे बड़ा दिमाग था, हमारे पास ओजा ये है हमारी दुनिया, हमारा समय, आज हम काफी विक्सित और आधुनिक बन चुके हैं, आज हम अपने आसपास घटनी वाली घटनाओं को पूरी तरह समझ सकते हैं, हम जानते हैं कि ये समुद्र कहां से आये, हम आज ये भी जानते हैं कि ये जमीन जहां हम घड़े हैं, उ आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक जरूर करें और नीचे कमेंट में बताएं कि आपको ये सफर कैसा लगा अगर आप नए है इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बैल को भी आन कर ले मैं म बलता हूँ फिर से एक नए इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइ झाल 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